नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूँ प्रवीण बंसल और हम पढ़ रहे हैं कक्षा बारहवीं अर्थशास्त्र, अध्याय तीन, उत्पादन एवं लागत। इस अध्याय के पहले भाग में हमने देखा उत्पादन फलन क्या है, कुल उत्पादन किसे कहते हैं, औसतन उत्पादन किसे कहते हैं और सीमांत उत्पादन किसे कहते हैं। और यह तालिका जो आपकी स्क्रीन पे है, हमने इसके बारे में चर्चा की। इसको एक बार फिर से दोहरा लेते हैं। आपने देखा एक कारक जो बार बार बदल सकता है, जिसको अंग्रेजी में वेरिएबल फैक्टर भी कहा जाता है, परिवर्ती आगत। और यह कारक जो वेरिएबल है, परिवर्तन किया जा सकता है जिसके अंदर। और एक स्थिर मान लेते हैं भूमि, लैंड। जैसे जैसे इसके साथ कारक जोड़े जा रहे हैं, कौन से? कच्चा माल या श्रमिक इत्यादि, आपके उत्पादन में वृद्धि होती जा रही है। शून्य, शून्य से दस, एक श्रमिक के लगने से दस, दोनों श्रमिकों के लगने से चौबीस, तीनों श्रमिकों के लगने से चालीस, इसे कहा गया कुल उत्पादन। परंतु एक से जो हमें बढ़ोतरी मिली वह कहलाया सीमांत उत्पादन। मतलब एक मजदूर ने आपको दस इकाइयाँ बनाकर दी और दोनों मजदूरों ने मिला के आपको चौबीस इकाइयाँ बनाकर दी, तो दूसरे के आने से जो बढ़ोतरी आपके कुल उत्पादन में हुई उसे कहा गया सीमांत उत्पादन। अब जैसे तीसरे के आने के बाद कुल उत्पादन हुआ चालीस, परंतु दो से था वह चौबीस, तो बढ़ोतरी सोलह इकाइयों की हुई और इसे कहा गया सीमांत उत्पादन। तो कुछ इस तरह हम अर्थशास्त्र में सीमांत शब्द के इतने सारे इतने सारे उदाहरणों को देख चुके। अध्याय दो में भी आपने उपभोक्ता के रूप में इसको सीखा था। तो देखिए, पिछले भाग में हमने देखा कि एक कारक जो स्थिर है और एक कारक जो परिवर्तनशील है, इन दोनों को मिला के अल्पकाल में उत्पादन किया जाता है।
तो बहुत सारे कारखानों में, फैक्ट्रियों में इसको देखा गया और एक नियम की घोषणा करी गई और उस नियम का नाम रखा गया ह्रासमान सीमांत उत्पाद नियम। समझते हैं इस नियम के बारे में। यह कहता है कि अगर हम किसी आगत के प्रयोग में वृद्धि करते हैं जब अन्य आगत स्थिर हो, मतलब किसी आगत के प्रयोग में वृद्धि, जैसे कि ये कारक, अगर मैं इसको मजदूर कहूं, तालिका में देखिए इसमें वृद्धि हो रही है, शून्य एक दो तीन चार पांच छह, यह वृद्धि हो रही है। फिर से पढ़िए, किसी आगत के प्रयोग में वृद्धि करते हैं, हमने इसमें वृद्धि करी, जबकि अन्य आगत स्थिर है, भूमि मशीन स्थिर है, वह एक इकाई लग रही थी और एक ही इकाई लगती चली जा रही है, यह आगत स्थिर है। नियम कहता है तो एक समय के बाद ऐसी स्थिति आएगी कि प्राप्त होने वाला अतिरिक्त आगत में गिरावट आने लगेगी। कहता है कि आप यदि किसी एक स्थिर कारक के साथ परिवर्तित आगतों को बदलते जाएं, मतलब वेरिएबल फैक्टर को बढ़ाते जाएं, और अगर आप ऐसा करते जाएं तो एक समय ऐसा आएगा कि ये जो सीमांत उत्पाद है वो गिरने लगेगा। पहले वह बढ़ेगा, फिर वह घटेगा और फिर एक समय ऐसा भी आ सकता है कि वह माइनस हो जाए। देखिए कैसे। कुछ हद तक ह्रासमान सीमांत उत्पाद नियम की संकल्पना परिवर्ती अनुपातों के नियम से संबंधित है। यह कहता है कि सीमांत उत्पाद का कारक आगत प्रारंभ में प्रयोग के साथ बढ़ता स्तर है। आप फिर से देखिए, प्रारंभ में प्रयोग के साथ बढ़ता हुआ स्तर है। जब आगत के प्रयोग का स्तर निम्न हो, परंतु प्रयोग के एक नियत स्तर पर पहुँचने के उपरांत इसमें गिरावट आनी प्रारंभ हो ही जाएगी। आप समझिए, इसको तालिका से समझिए। पहले कारक को जब हमने स्थिर कारक के साथ जोड़ा तो हमें 10 इकाइयां मिली। फिर सीमांत उत्पाद 10 ही कहलाएगा, क्योंकि शून्य पे आपको शून्य उत्पादन मिल रहा था और एक कारक को जोड़ने से आपको 10 इकाइयां मिली, तो सीमांत उत्पाद कितना हुआ? 10। अब आपने दूसरे श्रमिक को लगाया, कुल उत्पादन हो गया 24। 10 से आप कहां पहुँच गए? 24 पे। तो सीमांत उत्पाद कितना हुआ? 14। 10 से 24 पे आना अर्थात 14 इकाइयों की बढ़ोतरी होना, 14 इकाइयों की बढ़ोतरी होना।
अभी देखिए, सीमांत उत्पाद बढ़ रहा है। जैसा कि नियम के बारे में बताया गया कि प्रारंभ में प्रयोग के साथ बढ़ता स्तर है, मतलब शुरुआत में सीमांत उत्पाद बढ़ रहा है, इसका मतलब शुरुआत में यह बढ़ता हुआ नजर आएगा। फिर इसके बाद आप देखते हैं चौथे श्रमिक के आने से, चौथे श्रमिक के आने से सीमांत उत्पाद घट रहा है। तो फिर कहता है जब आगत के प्रयोग का स्तर निम्न हो परंतु प्रयोग के एक नियत स्तर पर पहुँचने के उपरांत इसमें गिरावट आने लगती है। अब देखिए, चौथे लेबर के आने से, चौथे श्रमिक के आने से आपका सीमांत उत्पाद घटने लगा है। जो 10 हुआ, फिर 6 हुआ, जो 1 हो गया। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि यह जो आपका स्थिर कारक है, इसकी एक कैपेसिटी है, इसकी एक अधिकतम सीमा है और इसके ऊपर एक हद तक ही श्रमिक काम कर सकते हैं। और जैसे जैसे इस पे श्रमिकों का बोझ बढ़ेगा, इसकी उत्पादन क्षमता कम होगी। इसलिए यह नियम कहता है कि आप एक स्थिर कारक के साथ जैसे जैसे वेरिएबल फैक्टर जोड़ते जाएँगे, आपको शुरुआती दिनों में या शुरुआती स्तर पे यह तेजी से बढ़ता हुआ दिखेगा और जैसे जैसे इसकी सीमा कम होती जाएगी, आपका उत्पादन कम होता जाएगा। और यह अल्पकाल के लिए है। अल्पकाल के लिए क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ भूमि को भूमि को कभी भी नहीं बदला, एक कारक स्थिर और बाकी सभी कारक परिवर्तित। तो इसे कहते हैं नियम। किसका? ह्रासमान सीमांत उत्पाद नियम। तो आप इस तरह के नियम के प्रश्न अपनी परीक्षाओं में आम तौर पे देखते ही देखते हैं। मैं फिर से इस नियम को दोहराना चाहूँगा कि शुरुआत में जो सीमांत उत्पाद बढ़ेगा वह तेजी से बढ़ेगा और उसके बाद वह गिरना शुरू हो जाता है। जैसे कि हम लोगों ने देखा कि शुरुआत में कुल उत्पाद बढ़ रहा है, सीमांत उत्पाद भी बढ़ रहा है। तो आप इन सभी उत्पादों को अगर ग्राफ में दिखाएँ तो इनकी आकृतियाँ किस तरह की बनेगी, हमें यह देखना है। तो चलिए पहले तालिका को फिर से एक बार समझ लेते हैं और इनकी आकृतियों के बारे में फिर चर्चा कर लेते हैं। आप अगर तालिका में कुल उत्पाद को देखें तो शुरुआत में वह 10 से 24, 24 से 40, 40 से 50 और फिर 50 से 56 और 57। क्या आप यहाँ यह देख पा रहे हैं कि शुरुआत में उत्पादन बहुत तेजी से बढ़ रहा है और उसमें तेजी से बढ़ने के बाद बढ़ोतरी में थोड़ी सी गिरावट होती है। जैसे कि शून्य से दस होना, दस से चौबीस होना और चौबीस से चालीस होना बहुत ही तेजी से बढ़ना है। और जैसे कि मैंने आपको बताया, यह सब किसी एक स्थिर आगत के साथ जोड़े जा रहे हैं, फिक्स फैक्टर के साथ जोड़े जा रहे हैं और उस फिक्स फैक्टर की एक सीमा है। जैसे जैसे आप इस पर श्रमिकों का बोझ बढ़ाते चले जा रहे हैं, बढ़ोतरी की दर कुछ कम हो रही है। अब आप यहां से देखिए, 40 से 50 के बाद जो बढ़ोतरी हुई वह कम तेजी से हो रही है। तो यह इसलिए बताया जा रहा है कि आप इसका आप इसका ग्राफ बनाते हुए इसकी आकृति को इसी तालिका के हिसाब से सोचें और देखें। फिर बात करते हैं सीमांत उत्पाद की। आप सीमांत उत्पाद में देखते हैं कि ये 10 से 14 से 16 पर आया, मतलब पहले बढ़ोतरी हुई। हर श्रमिक जैसे जैसे स्थिर आगत के साथ जुड़ रहा है, स्थिर कारक के साथ जुड़ रहा है, आपको ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा उत्पादन करके दे रहा है। परंतु वह स्थिर कारक एक सीमा तक इसको सह पाता है और जैसे ही श्रमिकों का बोझ इस स्थिर कारक के ऊपर बढ़ने लगता है तो उससे मिलने वाला उत्पादन पहले जितना नहीं रहता। जैसे कि एक मशीन शुरुआती दिनों में बहुत अच्छे तरीके से आपके लिए कार्य करती है, जैसे जैसे उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा मजदूर लगते हैं, समय बीतता है, उससे मिलने वाला उत्पादन पहले जितना नहीं रहता। तो वही इस नियम का कहना है और इसी के हिसाब से इसकी आकृति भी बनेगी। 10 से 14 होना, 14 से 16 होना, हर श्रमिक आपको ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन करके दे रहा है। समय बीत चुका है, श्रमिकों की अधिकतम सीमा पहुंच चुकी है, अब मिलने वाला उत्पादन पहले जितना नहीं रहेगा। तो आप शायद इनकी आकृतियों के बारे में समझ चुके हैं। देखिए, कुल उत्पाद जैसे कि हमने देखा, शुरुआत में तेजी से बढ़ना और उसके बाद बढ़ना लेकिन कम तेजी से, इस कारण इसकी आकृति ऐसी दिखाई देती है। और यहां कारक एक और यहां आउटपुट निर्गत। कारक एक मतलब जो परिवर्तित कारक है, जो वेरिएबल है, जो बार-बार बदलता रहेगा। स्थिर कारक को आप किसी भी एक्सिस पे नहीं दिखा रहे हैं, इसलिए कुल उत्पाद की जो आकृति है वो कुछ इस तरीके से बनाई गई है।
तेज़ी से बढ़ना और उसके बाद कम तेज़ी से बढ़ना। यह है कुल उत्पाद का रेखा चित्र ग्राफ। देखते हैं सीमांत उत्पाद कैसा दिखता है। जैसे कि हमने अभी अभी देखा कि सीमांत उत्पाद पहले बढ़ता है और उसके बाद गिरता है। सीमांत उत्पाद पहले बढ़ता है और उसके बाद गिरता है। हमने इसको तालिका में देखा कि पहले हर श्रमिक आपको पहला श्रमिक बढ़ोतरी करता है 10 इकाइयों से, फिर 14 इकाइयों से, फिर 16 इकाइयों से। इसलिए यह ग्राफ, यह रेखाचित्र आपको ऊपर बढ़ता हुआ दिख रहा है। परंतु उसके बाद सीमांत उत्पाद गिरने लगा। हर श्रमिक कुछ इकाइयाँ बनाएगा तो सही, परंतु उतनी नहीं जितनी पहले के श्रमिकों ने बनाई, क्योंकि क्योंकि जो आपका स्थिर कारक है, उसकी क्षमता खत्म होने लगी है। पुरानी मशीन उतनी इकाइयाँ नहीं बनाएगी जितनी पहले की इकाइयाँ बना रही थी। इस कारण यह गिरने लगता है और यह हुआ सीमांत उत्पाद का रेखाचित्र। अब बात करेंगे औसत उत्पाद के रेखाचित्र की। आप देखिए, जब जब आपका हर श्रमिक ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन कर रहा था, एक श्रमिक आया, उसने 10 इकाइयों का उत्पादन किया, दूसरे श्रमिक ने 14 इकाइयों का उत्पादन किया, तीसरे ने 16 इकाइयों का उत्पादन किया, तो बड़ी ज़ाहिर सी बात है आपका औसत उत्पादन भी बढ़ेगा। देखिए, औसत उत्पादन का फॉर्मूला था कुल उत्पादन को भाग करना है परिवर्तित कारक से। आप देखिए, एक ने 10 बनाए तो औसत 10 आया। अब देखिए, दोनों श्रमिकों ने 24 इकाइयों का उत्पादन किया तो औसत आया 12। आप समझ रहे हैं औसत 12 क्यों आया? क्योंकि दूसरे श्रमिक ने पहले वाले से भी ज़्यादा उत्पादन किया, इसलिए औसत बढ़ा। परंतु औसत 14 से बड़ा नहीं है। दूसरे ने 14 इकाइयों को बनाया, इस कारण औसत बढ़ा। परंतु औसत निकालते हुए आपकी पुरानी और नई दोनों श्रमिकों के उत्पादनों को जोड़ना है, तभी तो वह 24 बना। और 24 का दो श्रमिकों से भाग करने के बाद जो औसत आया वह आया 12। और यह तब तक बढ़ता रहेगा, यह औसत तब तक बढ़ता रहेगा जब तक आपका हर आने वाला श्रमिक उत्पादन बढ़ाता रहता है। जैसे अगले श्रमिक ने 16 इकाइयों का योगदान दिया। कुल इकाइयाँ हो गई 40 और औसत हो गया तेरह दशमलव तीन तीन। आप देखिए जैसे जैसे सीमांत उत्पाद बढ़ रहा है वैसे वैसे औसत उत्पाद भी बढ़ रहा है। आगे आगे देखिए, सीमांत उत्पाद कम हो गया। अब अगले श्रमिक ने आपको उतना उत्पादन नहीं करके दिया जितना कि पिछले श्रमिक ने दिया था। अगले श्रमिक ने मात्र 10 इकाइयों का ही योगदान दिया, अर्थात आपका औसत गिरने लगा। मतलब जब तक जब तक सीमांत उत्पाद बढ़ेगा औसत भी बढ़ेगा, परंतु सीमांत उत्पाद ज्यादा रहेगा। सीमांत उत्पाद के बढ़ने के कारण ही औसत उत्पाद बढ़ रहा है और जैसे ही सीमांत उत्पाद गिरने लगेगा औसत भी गिरने लगेगा, परंतु औसत उस वक्त सीमांत से ज्यादा होगा, क्योंकि औसत सभी की इकाइयों को जोड़ने के बाद श्रमिकों से भाग किया जाता है। तो यहां से आप पता लगा पाएंगे कि आपके औसत उत्पाद का रेखाचित्र कैसा बनेगा। देखिए, औसत उत्पाद भी बढ़ रहा है, औसत उत्पाद भी बढ़ रहा है जब तक सीमांत उत्पाद बढ़ रहा है, लेकिन जैसे ही सीमांत उत्पाद गिरा औसत भी गिरेगा। सीमांत के गिरने के कारण औसत भी गिरेगा ही गिरेगा, परंतु औसत अब सीमांत से ज्यादा होगा, क्योंकि औसत का अर्थ है सभी का एवरेज। अब देख पा रहे हैं आप कि औसत गिरा तो गिरा, लेकिन सीमांत से ऊपर, सीमांत से वह ज्यादा रहेगा। तो यह है कुल उत्पाद, सीमांत और औसत के रेखाचित्र। ऐसे हमने यह रेखाचित्र बनाए। अब देखिए, आपका अध्याय दो भागों में बटा हुआ है, उत्पादन एवं लागत। उत्पादन में बस अब एक आखिरी चीज यह बची है कि पैमाने का प्रतिफल क्या होता है, तो चलिए इसे जान लेते हैं। अभी तक हमने उत्पादन फलन के विभिन्न पहलुओं को देखा, जब एक आगत में परिवर्तन लाया गया और अन्य को स्थिर रखा गया। मतलब अभी तक हमने ऐसा उदाहरण लिया है कि एक फैक्टर फिक्स रहता है और बाकी बदलते रहते हैं। अब हम देखेंगे कि जब कभी आगतों में साथ-साथ परिवर्तन आता है तो क्या होता है। अब हम देखेंगे जब सभी आगतों में, मतलब अब सभी फैक्टर वेरिएबल होने वाले हैं, मतलब मशीनें भी बदली जा सकेंगी, भूमि भी बदली जा सकेगी और श्रमिकों को तो आप बदल ही रहे हैं। तो यहां पैमाने का प्रतिफल देखिए, रिटर्न्स टू स्केल, मतलब अब किसी कारखाने या फैक्ट्री का स्केल बड़ा होने वाला है। स्केल बड़ा होने वाला है का अर्थ क्या हुआ कि आप सभी आगतों को, सभी फैक्टर्स को बढ़ा रहे हैं। आप जहाँ दस हज़ार इकाइयाँ बना रहे थे, आप दस लाख इकाइयों को बनाने की भी बात करेंगे। और यह यह कब संभव है? यह दीर्घकाल में संभव है, लॉन्ग रन। स्थिर पैमाने का प्रतिफल उत्पादन फलन की एक विशेषता है। यह तब होता है जब सभी आगतों के अनुपातों में वृद्धि के फलस्वरूप आउटपुट में भी उसी अनुपात में वृद्धि होती है। जैसे जैसे आप भूमि, मजदूर, कच्चा माल, मशीन सबको बढ़ा रहे हैं और जिस अनुपात में आप इन आगतों को बढ़ा रहे हैं, जिस अनुपात में आप इन आगतों को बढ़ा रहे हैं, उसी अनुपात में आपका उत्पादन भी बढ़ेगा। यह है पैमाने का प्रतिफल। और मैं फिर से दोहराना चाहूँगा कि ये सिर्फ और सिर्फ दीर्घकाल में संभव है जब आप सभी आगतों को अनुपात में बदल सकते हैं और उसी अनुपात में, उसी अनुपात में आपको क्या मिलेगा? उत्पादन भी बढ़ता हुआ मिलेगा। वर्धमान पैमाने का प्रतिफल तब आता है जब सभी आगतों में समानुपाती वृद्धि के परिणाम स्वरूप वृद्धि होती है। आउटपुट में भी वृद्धि होती है जो समानुपाती वृद्धि से अधिक होती है। मतलब शुरुआत में तो आपको आउटपुट में जो वृद्धि दिखाई देगी वो आगतों से ज्यादा दिखाई देगी और हर हर उत्पादक उसको वहीं रोक देगा जहाँ जहाँ उसको उसकी कीमत कम से कम पड़े। अब यहाँ उत्पादन का अध्याय खत्म होता है क्योंकि अब कीमत शब्द मैंने बोल दिया। हर उत्पादक किसी भी कारखाने से उस कीमत तक काम लेगा जब तक वह उसको कम से कम पड़े। जहाँ कीमत बढ़ने लगेगी वहाँ उत्पादन रुक जाएगा और नए कारकों की आवश्यकता आएगी। मतलब उत्पादन तो हो गया, लेकिन अब उत्पादन करते हुए एक उत्पादक को इस बात का ध्यान रखना है कि कीमत कब कम पड़ेगी और जब कीमत कम पड़ेगी तभी उसको मुनाफा होगा। यहाँ से इस अध्याय का अगला भाग शुरू होता है जिसका नाम है लागत, जिसे हम करेंगे अगले भाग में। उससे पहले आप सभी विद्यार्थी अपनी पाठ्यपुस्तक के पीछे दिए गए प्रश्नों का अभ्यास करेंगे जो उत्पादन से संबंधित है। तब तक के लिए धन्यवाद।